तो दोस्तो आज हम बात करेंगे प्रनायम के उपर प्रनायम क्यों करना चाहिए और किसको करना चाहिए और किसको नहीं करना चाहिए उसके उपर प्रनायम के क्या-क्या Benefit होते हैं और क्या-क्या Nुक्सान होते हैं इसके उपर भी हम बहुत ही आराम से बात करएगूए तो दोस्तों प्रनायम जो है वो सबी किसिन के लोग कर सकते हैं चाये हो बच्चे हो बूरे हो या फिर जवान हो कुछ-कुछ प्रणायम ऐसे होते हैं जो heart patient है, जिनको blood pressure है उनको नहीं करना चाहिए जो बहुत बिमार रहते हैं उनको कुछ-कुछ प्रणायम नहीं करने चाहिए बाकी कुछ प्रणायम ऐसे हैं जो सारे लोग कर सकते हैं तो चलिए, आज हम सिखते हैं प्रणायम किस तरह करते हैं और कहां से start करते हैं और कहां पे खतम करते हैं तो सबसे पहले आपको इस तरह back सीधी रखके बैठ जानी है, पदमासन, वजरासन या फिर सुखासन में पदमासन जो मैंने अब लगाया हुआ है इसे पदमासन कहते हैं और जो आप नर्मल बैठते हों पलसी मारके उसे सुखासन कहते हैं और जो दोनों पेरों को पीछे लेके बैठते हैं हम उसको वजरासन कहते हैं तो आज हम बैठे हैं पदमासन में बाकि आप अपने हिसाब से भी बैठ सकते हो ऐसे मुद्राय बहुत से टाइपस की होती है बढ़ मैं सज्जेस्ट करूँगा कि अगर आप नए हो तो आप ध्यान मुद्रा में ही बैठिए.. तो मैं ध्यान मुद्रा में बैठ जाओंगा और मेरी बैक सिदी और अपनी आखों को कर लेंगे बन अपनी आखें बन करेंगे और सबसे पहले आप करेंगे तीन बार ओम कार तो एक लंबी और गहरी सांस लीजिए और धीमी आवाज में प्यार से तीन बार करेंगे ओम आपिए आपिए और रो आपिए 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 इन्हेल तो आपको तीन बार ओम कार करना है जिससे आपका माइंड और बोड़ी एकदम रिलेक्स हो जाए उसके बाद आप करेंगे भरष्टिका ओम कार इसलिए करना चाहिए कि जब आप ओम से श्टार्ड करते हो तो आपकी जो बागी प्रनायम है जो आपकी टोटल साथ प्रनायम हम करेंगे वो काफी अच्छे से होने लगता है जब आपका माइंड रिलेक्स होता है जब आपकी लेंगे क्योंकि यह वीडियो यह बेसिक लोगों के लिए है जो सारे कर पाए बहुत आसान इसे तो सबसे पहले हम करेंगे भरस्टिका जो बहुत ही आसान है जैसे आपको एक सास लेनी है चोड़नी है अगर आपको सर्दी है जुकाम है नाग जाम है तो आप मुझसे आउड करते हो इस तरह जासे आप वीडियो में देख रहे हो इस तरह धीरे धीरे करना है जो हाड पेसंट है जो बहुत बीमार रहते हैं उनको धीरे-धीरे करना चाहिए और जिनको कोई प्रोब्लम नहीं है वह इस चीज को थोड़ा स्पीड करते जैसे कि इस तरह थर्टी सेकंड से लेकर आप इसको एक मिनट कर सकते हो जैसे जैसे आपका स्टैमिना इसमें बढ़ जाता है आप इसको एक मिनट से लेकर तीन से पाँच मिनट भी कर सकते हो अगर आप नए हो, आप हाट पेसंट हो, आपको ब्लड पेसर है, तो आप इसको 30 सेकंड कीजिए, बैस टोका और धीरे कीजिए, अगर आपको इसको बढ़ाना है, तो धीरे धीरे कीजिए, और इसको आप एक मिनिट से लेकर दो मिनिट तक लेकर जा सकते हो, तो सबसे पहले भ्रहस्टिका यह आपकी बॉड़ी में एनर्जी बिल्ड करता है आपकी बॉड़ी को हीट देता है जैसे हम काडियो करते हैं काडियो में किस तरह हमारी बॉड़ी गरम हो जाती है तो इसी तरह बॉड़ी जो हमारी बॉड़ी है भ्रहस्टिका में भी हमारी बॉड़ी काफी गरम हो जाती है उसके बाद जो आगे के जो प्रोसेस है वो काफी अच्छे होने लगते हैं तो मैं कम-कम करके बताऊंगा बाकि आप इसको मैं टाइम बता दूंगा आपको कितना मिनट करना है किसको करना है वो सारी चीजे हम इस वीडियो में सेर करेंगे तो ब्रहष्टिका होने के बाद हम करेंगे कपाल बाती कपाल बाती में भी बहुत अलग अलग टाइपस होते हैं बट हम सिंपल टाइपस लेंगे सिंपल वेरियेशन लेंगे कोई ज्यादा मिलावट नहीं करेंगे इसके अंदर तो सबसे पहले आपको नॉर्मल बैठ जाना है बैक सीधी होता है तो कपाल बाती स्टाड करेंगे इस अलगे तो यह इस तरह पेट अंदर और साथ बाहर अगर आप नए हो तो इसको तीन मिनट कीजिए तीन से पाँच मिनट कीजिए जैसे जैसे आपका स्टेमीना बर जाता है। अब इसको पाँच मिनट से लेकर 15 मिनट तक कर सकता है। यह मैं जानकरे के लिए आपको बता दूँ कि यह blood pressure जिनको है उनको एक minute में 30 बार करना चाहिए और जिनको कोई problem नहीं है वो एक minute में 60 बार से लेकर 120 बार कर सकता है तो यह blood pressure के लिए हो गया जिनको कम करना है धीरे करना है और heart की problem है उनको भी धीरे करना है दो second में 1 reps लगा जाता है और जिनको बहुत सारी problem है जिनको cancer है internal बहुत सारी problem होती है breathing की problem होती है hemoglobin कम हो जाता है body में कमजोरी होती है vitamin D कम हो जाता है उनके लिए बहुत बैस्ट है body में कहीं पर कोई भी गाट आ जाता है या cancer होता है ऐसी problem के लिए इसको आपको 15 मिनट से लेकर 10 मिनट से हो यह बैस्ट रोता है खाली धियान रखने कि आपको कपाल बाती करते हैं आपकी जो बैक है वो हमेशा सीधी होनी चीए तब आप इसका बेनिफिट ले पाओगे तो यह कपाल बाती हो गया जिसको जिसको करना है वो सारा बता दिया मैंने इसके बाद हम लेंगे उज्जय मे इसको फार चोड़ते हुए नीचे है सास अंदर लेते हुए वूपर सास बाहर चोड़ते वह नीचे के असर डायननसार कि आवाज आपको गले से निकालनी है थाइरवड की प्रॉब्लम है गले की समस्या है तो इसको आप कीजिए तीन बार ते लेकर छे बार छे से नौ बार या आप इसको 21 बार भी कर सकते हो ठाइरड की प्रोब्लम है उसमें काफी हेल्प मिलेगी आपको यह होगा भरस्टी का नौली किरिया भी होती है वो मैं नहीं करूंगा क्योंकि वो मुझे भी अच्छे से नहीं आता है तो नौली किरिया को हम स्किप करे लेंगे उसकी जगह हम बाये प्रणायम लेंगे बाये में क्या करना है सबसे पहले आपको एक लंबी और गहरी सास लिए यह ध्यान देना है कि जिनको हाट की प्रोब्लम है हाई ब्लड प्रेसर होता है उनको यह नहीं करना यह नौर्मल इंसानों के लिए जो नौर्मल हवा भरते हैं और धीरे से सासों को बाहर कर दीजिए पेट को अंदर खिशते हुए और सोल्डर को रिलाक्स करते हुए वापस एक लंबी और गहरी सास लेंगे अश्यागे और सास को रोग दीजिए बृट को होल करेंगे कम से कम 15 से लेकर 20 से कंड तक आप वोल कीजिए पहला रॉंड 15 से 30 seconds या फिर आप 30 seconds से लेकर 40 सेकंड भीखर सकते हो, फोस्ट राउन आपका हमेशा होता होना चीए। अगर 30 सेकंड ले रहे हो, तो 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 नेरो आपको 40 सेकंड हो और तीसरा जो राउंद हो 50 सेकंड हो। दीरे दीरे आप आपने वोल्डिंग पावर को बढ़ाओंगे तब की जो ब्रीधिंग की केपिसिटी वह अच्छी हो जागे आप इसको डेर मिनिट तक होड़ कर सकते हो तो हम थर्टी सेकंड होल्ड करेंगे कि सास को रोग देना बस ना लेना है न छोड़ना है बस रोग के रखिए थर्टी सेकंड होल्ड कीजिए फिर धीरे से ब्रीध आउट कर दीजिए इसके आपको लेने है थ्री राउंड थ्री राउंड होने के बाद यह मैं स्टेप बैस्टेप बता रहा हूं कि आपको कैसे कैसे करना है देखो अगर आप यह सब नहीं कर सकते हो ताव सिंपल है आप आपको बैक सीधी रखने है तभी आप इसका बेनिफिट ले पाओगे तो अनलोम विलोम बैक सीधी ध्यान मुद्रा राइट हाथ उठाएंगे राइट नोस को क्लोज करेंगे लेफ्ट इन्हेल राइट एक्सेल राइट इन्हेल प्रम डेट राइट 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 एक्सेल तो इस तरह करना है अनुलोम विलोम बहुत सिंपल है आप धिरे-धिरे कर सकते हो यह सब के लिए चाहिए वह हाट के प्रोब्लम हो या ब्लड प्रेसर हो कोई ऐसी प्रोब्लम है कैंसर हो टीवी किसी भी तरह का प्रोब्लम हो यह हर कोई कर सकता है कपाल भाती मैंने बता तेया किसको करना 6 को करना अनुलॉम विलोम सारे लोग कर सकतेlando कितना मिनट करना कर दूस्तों अनुलॉम कम से कम सेम पाझ अगर आप नए तो पास मिनट किजिए देरे देरे आपका इस्टैमीना बढ़ता आप इसको पंद्रै मिनट तक लेगर जा bizon can तो अनुलोम विलोम करना है, अनुलोम विलोम से क्या होता है, हमारी बॉड़ी के हर एक पाट के अंदर ऑक्सिजन पहुंचता है, बलड का फ्लो अच्छा होता है, और जैसे हमारी बॉड़ी में बहुत तनाव होता है, बहुत इस्ट्रेस होता है, बहुत थकान होता है, रात को नीन्द कम आती है तो आपको आस्कों अनुलोम विलोम करके सोज़ाएए आपको नीन्द काफी अच्छी आई आए आपका स्ट्रेस लेवल कम रहेगा आपकी बौड़ी के अंदर बीमारी कम आएगी और बीमार कम परोगे और भी इसके बहुत सारे बेनेफिट ये और एक इंसान अप्लाई कर सकते अपनी लाइब में तो अनुलोम विलोम बता दिया उसके बाद लेंगे हम ब्रामरी ब्रामरी भी बैस्ट होता है मन एकदम सांथ हो जाता है यहां पर आपको वाइब्रेशन फिलोगा आपका इस्ट्रेस लेवल कम हो जाएगा आपको नींद की दिक्कत है सेम यह भी नींद की दिक्कत में नींद की प्रॉब्लम में काफी हैल्प करता है ब्रामरी लेना है इस तरह कानों को बन कर लीजिए आखे बन कर लीजिए और दोंगुली माते के ऊपर अब एक लंबी और गैरे सास लीजिए इन्हाल इन्हाल तो इसे कहते हैं ब्रहामपरी किसी को भूलनी की प्रोब्लम है बहुत जल्दी चीजे भूल जाते हो तो आप ब्रहामपरी करो अनुलोम विलोम करो बैस्ट है यह इसको आप कितने बार कर सकते हो तीन बार से लेकर छे बार छे से नौ बार या फिर आप किस बार भी इस चीज कर सकते हो बहुत आसान है इसे आप अपने उपको रिलक्स फील करते हो अगर जीं में वर्काउट करते हो काडियो करते हो तो लास्त में आपको क्रे Lebens करना चाहिए यह बोताा दूगा जो चुड़ी ने से मैं काफ़ी रिलेक्स हो जाता हूं और जब भी मैं अपने आसनस की प्रैक्टिस करता हूं वो काफी अच्छी होती है तो यह ब्रामरी हो गया उसके बाद करेंगे वापस ओम कार यह हमारा लास्ट है एक लंबी और गहरी सास लेंगे ओम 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 हम कार भी आपको तीन बार करना है इतर से जाएंगे तो प्रुच्छ जलेंगा तो यह ओमकार भी आपको तीन बार करना है लास्ट में ओमकार करने के बाद अबको क्या करना है? जिस्त आपको अपनी BAC सीधisesti रखना है. दोनों हाथों को ध्यार मुद्रा में रखना है और अपने आखे बन कीजिए और पहले तो आप 10 से लेकर एक तक ULTV गिंती गिनिए. हर एक सास में एक गिंती जैसे मैंने एक बार सास लिया, सास बाहर, नव, वापस सास लिया, सास बाहर, आठ, ऐसे धीरे-धीरे आपको दस से लेकर एक तक आना है, उसके बाद दोस्तों आप अपने आसपास की चीजों को ध्यान दीजिए, जैसे आपके आसपास से जोबी आवाजे आ रही है, जानवरों की आवाजे, कववे की आवाजे, पंचियों की आवाजे, हवाओं की आवाजे, नेचर से जो भी आवाजे आती है, बस आप उसको सुनने की कोसिस कीजिए, बहुत ही आराम से, अपने चारों तरफ ध्यान दीजिए, मन को एकदम सान रखेंगे, अपने आज पास की चीजों को बहुत ही आराम से सुनने की कोसिस कीजिए, धीरे धीरे आप फील करेंगे, कि आपका मन एकदम सान हो रहा है, आपकी बोड़ी एकदम रिलेक्स हो रही है, जो भी स्ट्रेस जो भी तना हो है, वो सब दूर हो रहा है, आप अपने आपको एकदम फ्रेस फिल कर रहे हो, ये लास्ट में आपको मेडिटेसन पास से दस मिनट करना चाहिए, काफी आप रिलेक्स फिल करते हो, काफी एनरजी फिल करते हो, और बोड़ी के अंदर जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है, वो भी इंक्रीज होती है, क्योंकि जब भी हमारा माइंड और बोड़ी रिलेक्स हो जाता है, जब भी हम कोई भी आसन्स करते हैं, वो अडवानस आसन हो, या बेसिक आसन्स हो, वो काफी अच्छा हो जाता है, तो इसको आप कीजिए ट्राई, और काफी झाल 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